जय हिंद दोस्तों, आज हमारे पास गया के दो जाने माने चेहरे हमारे पास उपस्थित हैं, जो कि एक मैथ्स के शिक्षक अवधेश सर हैं और एक हमारे पास रीजनिंग के शिक्षक राहुल रंजन सर हैं। ये दोनों सर आज हमें Bihar Police का result आने वाला है, इनके जानकारी देने वाले हैं। सर सबसे पहले आपको Gyan mela यूट्यूब चैनल में ढेर सारी शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जो इस तरह से आप अपने चैनल के माध्यम से बच्चों को इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं।
आज हम इनसे Bihar Police का result आने वाला है 21,391 पोस्ट का, इसके बारे में जानकारी लेंगे कि आज result आएगा या फिर नहीं आएगा। तो सर आज जैसा कि बहुत सारे वीडियो बना रहे हैं जो कि बता रहे हैं कि ये फेक न्यूज है या फिर रियल न्यूज है कि आज result आएगा या चंद दिनों में result आने वाला है, जैसे मुझे पता है। सर तो आपको इसके बारे में क्या जानकारी है?
देखिए, सबसे पहले तो आज सुबह से ही प्रभात खबर या तो किसी भी पेपर के माध्यम से अ, हकीकत जो न्यूज़ चल रहा है उसके अनुसार हमें सरकार पे पूरा विश्वास है। आज जिस प्रकार से हमारी सरकार जो भी तत्काल में मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार जी हैं, उनके कार्यकाल में उनके देख रेख में जो काम हो रही है उस पर सभी लोगों का विश्वास है कि आज किसी भी हाल में अभी से लेकर के रात रात तक किसी भी टाइम अभी result आ सकता है। लेकिन अभी जो एक वायरल हो रहा है न्यूज़, अभी फेक न्यूज़, अ, लगता है कि दो घंटा पहले से तीन चार बजे के आसपास से, वो गलत है। बाकी आज result आने की भरपूर चांस है और बाकी तो भाई अब उन पर डिपेंड करता है कि क्या होगा आने वाले समय में।
सर आपको क्या लग रहा है आज result घोषित हो ही जाएगा एक दो घंटा के अंदर, क्योंकि आज result आएगा वरना दो चार दिन के अंदर result आएगा?
देखिए, सुबह से हमारे जितने भी विद्यार्थी हैं सभी उत्साहपूर्वक घूम रहे हैं और कह रहे हैं कि सर आज हम लोग का किस्मत का पिटारा खुलने वाला है, जो हम लोग ने एग्ज़ाम दिया है उसका result आज आने वाला है। तो हम तो यही चाहेंगे सरकार से भी कि आप लोग जिस तरह से एग्ज़ाम लेते हैं उसी तरह से जल्दबाजी में भी result दें, ताकि अभी बच्चे लोग को फिजिकल तैयारी भी करना है और उसको रिगार्डिंग और आगे बढ़ने के लिए उन लोग को बहुत कुछ करना बाकी है। तो आप जितना जल्द हो सके यदि आज result दे देते हैं तो आज से बच्चे दिवाली कम और दौड़ में ज़्यादा भाग लेंगे। तो हम तो यही अपेक्षा करते हैं, पेपर में भी देखे हैं और बच्चों लोग बोल रहे हैं कि सर आज तो हम लोग का किस्मत खुलने वाला है। देखिए आज शाम तक क्या होता है।
कितने बच्चे क्या किए हैं कि एग्जाम में ओएमआर सीट छोड़ दिए हैं सर, ओएमआर सीट छोड़ दिए हैं और ओएमआर सीट भरे नहीं है। तो मुझे तो लग रहा है कि उनका बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है, क्योंकि result इस बार कोई एग्जाम सेंटर में धांधली हुआ नहीं है और ओएमआर सीट छोड़ दिए हैं और धांधली हुआ नहीं है और result आज आने वाला है, तो उन बच्चे का क्या हल होगा?
देखिए, जो ओ एम आर सीट छोड़े हैं वो किसी के भरोसे छोड़े हैं, और उनको ये नहीं पता है कि धीरे-धीरे बिहार में जितने भी परीक्षाएं हो रहे हैं वो सरकार की तरफ से पूरा पुख्ता इंतजाम किया गया है। इस बार जैसा कि हमने बच्चों लोग से भी सुना और हमने भी देखा कि इस बार डिस्ट्रिक्ट बाय डिस्ट्रिक्ट जो भी एग्ज़ाम हो रही थी वो सारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन पेपर अलग-अलग आ रहा था। तो ये बहुत अच्छा देखे सरकार का जो रवैया है इस बार बहुत अच्छा अपनाए हैं और इससे हम लोग को यही होगा कि हमारे पास जो भी विद्यार्थी पढ़ते हैं बड़ा उत्साहपूर्वक पढ़ते हैं, अपने गांव छोड़ करके शहर में डेरा लेकर के पढ़ते हैं। अब उन्हीं लोग का रिजल्ट होगा जो आगे बढ़ेंगे। किसी के भरोसे यदि अभी तक रह रहे थे तो उनसे यही कहेंगे कि अब भरोसा छोड़िए और अपने रण क्षेत्र में आ जाइए, और जब तक आप पढ़िएगा नहीं, अब ओ एम आर सीट छोड़ने से और ना छोड़ने से आपका रिजल्ट होने वाला नहीं है।
सर इस बार 60 पे कट ऑफ जाने वाला है जनरल का, 60 नंबर। क्या बहुत सारे बच्चे का मेरे यूट्यूब वीडियो पे कमेंट आ रहा है कि कट ऑफ कितना आएगा, 55 आएगा, 50 आएगा, 60 आएगा, तो जनरल का क्या लग रहा है सर, 60 प्लस ही कट ऑफ रहेगा?
देखिए, अब 100 क्वेश्चन है, 200 नंबर का एग्जाम है, और पिछला बार के कटअप को देख करके अगर कंपेयर किया जाए तो 70 के आसपास में था। तो उम्मीद है कि जनरल वाला कटअप कम से कम 65 से 70 के बीच में ही होना चाहिए। और अगर उतना आता है, क्योंकि देखिए आज के डेट में आयोग को या तो सरकार को क्वालिटी वाला बंदा चाहिए। पहले क्या होता था कि जितने भी भर्ती होते थे वो खाली फिजिकल पे होते थे, और उसके लिए हमारे राज्य सरकार को अगर सिपाही में अगर भर्ती हुआ, आर्मी में भर्ती हुआ तो हमारे भारत सरकार को नुकसान होता था, क्योंकि गोली चलाने में सिर्फ ताकत की जरूरी नहीं है, वहाँ पे कलम चलाने की भी जरूरी है और ज्ञान की भी जरूरी है। तो उसके लेकर के क्वालिटी वाला बंदा अगर सरकार को चाहिए या हमारे विभाग को चाहिए तो उसके लिए 65 प्लस 70 के बीच में कटअप उम्मीद है इस बार जनरल का जाएगा, और बाकी लोग को 60 55 से बीच में रहेगा, ये आसपास में रहेगा।
सर लड़कियां का कट ऑफ 40 नंबर का उम्मीद है, आपको भी लग रहा है? क्योंकि यहाँ पर सवाल आ रहा था कि मेरा कट ऑफ 40 के, कोई लड़कियां जो है कमेंट की हुई थी कि मेरा 42 मार्क्स है और वो भी जनरल में है, तो क्या उसका रिजल्ट होगा?
देखिए, अब तो एग्ज़ाम देने वाले को उसी टाइम पता चल गया होगा कि हम कितने पानी में हैं। और बात रह गई कि लड़कियों का कटअप, तो लड़कियों का कटअप पिछले बार भी आपका 45 प्लस ही था, तो इस बार तो उम्मीद है, उम्मीद बहुत ज़्यादा ही है, क्योंकि इस बार धांधली तो हुई नहीं है और जिस प्रकार से धांधली नहीं हुई है तो इस बार हमारे छात्राएं लोग को भी कम से कम तो 40 और 35 के बीच में रहना चाहिए, चूँकि ये केवल पास मार्क्स लाना है। अभी तो मैदान क्षेत्र में सबसे बड़ा चीज़ है कि फिजिकल बाकी है, जो कि Bihar Police के लिए बहुत मायने रखता है और फिजिकल पे ही उसका मेरिट बनता है। तो हम तो यही देखेंगे, यही चाहेंगे कि लड़की लोग का 35 से 40 के रेशियो में यदि कटअप जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा।
इस बार क्योंकि धांधली हुआ नहीं, इसी के वजह से कट ऑफ ही थोड़ा सा कम जाने का चांस है, दो चार पाँच मार्क्स कम जाएगा। सर तो ये सवाल है कि कितने बच्चे जो है फिजिकल का तैयारी अभी कर नहीं रहे हैं। बहुत सारे बच्चे का कहना है कि हम छठ पूजा बाद फिजिकल का तैयारी करेंगे, तो अभी से वो नहीं करे तो उनका क्या हाल होगा। और result इतना पता है कि दो से तीन दिन के अंदर आएगा। आज ज्यादा उम्मीद है कि अस्सी परसेंट चांसेस है, क्योंकि शाम का चार बजे भी हम लोग वीडियो बना रहे, शूट कर रहे हैं, और चांस है कि दो तीन घंटा के अंदर आएगा result, वरना दो चार दिन के अंदर आएगा, पर आएगा result इसी मंथ में। तो क्या सर के पास फिजिकल का तैयारी नहीं करे उनका क्या हाल होगा?
देखिए, कहावत है जो जागा से पाया जो सोया से खोया। ये आज की बात नहीं है, बहुत पहले की बात चलते आ रही है। अगर आप अभी से दो साल पीछे जाए, तीन साल पीछे जाए लॉकडाउन की बात, तो 2018 में एग्जाम हुआ था रेलवे का और सटली एक लाख कुछ हज़ार सीट 2019 में जारी कर दिया गया, जिसका एग्जाम 21 में लिया, 22 तक ज्वाइन करवाया। तो जो विद्यार्थी लॉकडाउन में भी मन से मेहनत किया, कोचिंग संस्थान सब बंद थी, किसी भी प्रकार से किसी के नोट्स लेकर के ऑनलाइन के माध्यम से जो पढ़ाई जारी रखा वही 2022 में ज्वाइन किया। तो ये दशहरा दिवाली तो सर हमेशा आते रहेगी, ऐसा थोड़ी कि दीपावली इस वर्ष हम लोग मनाएंगे और अगला साल इस पर रोक लग जाएगी। लेकिन ये वैकेंसियाँ जो आ रही है अभी सरकार के कार्यकाल में, अगर इस मौके का फायदा अगर स्टूडेंट अगर अभी नहीं उठाएगा तो उसके पास पछताने का सिवा कुछ नहीं बनेगा। इसलिए जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जहां तक भी ये न्यूज़ पहुंच रही है, उनसे मेरा एक रिक्वेस्ट है कि हम लोग तो कोशिश कर ही रहे हैं, आप जब यहाँ तक कोशिश करके result अगर आप आज आपकी आ जाती है तो इसके दो पहलू है, एक रिटेन और एक फिजिकल। जितना मजबूत आपका रिटेन है उससे कहीं ज़्यादा मजबूत आपका फिजिकल होना चाहिए। तो इसके लिए आप लोग धूमधाम से लगिए। बाकी हम लोग छठी मैया से रिक्वेस्ट, एक आग्रह करेंगे, विनती करेंगे कि जितने भी हमारे स्टूडेंट का result अगर आज आ जाती है और जितने का भी result होता है उन सभी का फिजिकल भी हो, ताकि अगले वर्ष हमारे वो बच्चे धूमधाम से छठ पूजा और दिवाली का आनंद ले सके।
सर एक और सवाल है कि जिस बच्चे का result नहीं होगा आज, आज result नहीं होगा तो हार मान लेते हैं, उनके अंदर मतलब कि एक आंसू निकलता है, क्योंकि आप स्टूडेंट को समझ सकते हो वो किस दैनिक स्थिति से उन पर बीतती है, क्योंकि वो बाहर आते रूम लेकर घर से बच्चे, कितने बच्चे के पास पैसे भी नहीं होते हैं, तो वो बच्चे को result नहीं आता तो उनका एक मतलब अंदर का आत्मा टूट जाता है, तो वो क्या आप उन पे कहिएगा?
देखिए, अब बात हो गई कि इस बार आवे अगले बार आवे। देखिए, स्टूडेंट जिस वक्त एग्जाम दे करके बाहर निकला होगा उस समय इस, उसको पता चल गया होगा कि हमारा result होगा या नहीं होगा, या आकर के वो अपने रूम पे दोस्त यार से अपना वो आंसर मिला चुका होगा। अब यहाँ सवाल आपका ये है कि टूट जाए। देखिए, आज के डेट में अगर कोई बच्चा टूट रहा है तो ये समझिए कि उससे ज़्यादा मूर्ख इस पृथ्वी पर कोई है ही नहीं।
टूटने की क्या बात है, अरे अभी तो शुरू किए हैं, और शुरू किए हैं तो ऐसा नहीं है कि एक बार में ही सफलता हाथ लग जाए। हाँ, ये सोचिए कि जब मैंने पहला बार एग्जाम दिया तो मेरा इतना तैयारी हो चुका है, अब अगला तैयारी करने के लिए थोड़ा और मेहनत करेंगे। अगर मान लिया जाए कि कोई बच्चा कटअप से दो नंबर एक नंबर कम जाते हैं या पाँच नंबर भी कम जाते हैं, तो वो उन, उनको ये सोच के अब तैयारी करना है कि चलिए मेरा तो सारा तैयारी हो चुका है, बस पाँच नंबर का मुझे तैयारी करना है और उसी पाँच नंबर में हमारा सफलता रखा हुआ है, तो क्यों नहीं हम उस पाँच नंबर के लिए फिर से मेहनत करें ताकि नेक्स्ट बहाली जब आवे तो उस बहाली में किसी का हो या ना हो, उसमें सबसे फर्स्ट मेरा होना चाहिए। ये बच्चों को सोच होना चाहिए।
सर अंतिम सवाल हमारा यही रहेगा कि क्या आज result आएगा? Result आएगा तो फिर हम जरूर जुड़ना चाहेंगे लाइव, क्योंकि सर के पास आएंगे और लाइव ही जुड़ेंगे result अगर जो आज आती है तब। सर क्या लग रहा है आज result आएगा?
अब देखिए सर, हम लोग कोई साधु संत तो है ही नहीं, अब भगवान तो हम लोग है नहीं।
और ब-, बहुत सारा फेक न्यूज आ रहा है सर, व्यू लाने के लिए बोलिए चाहे कुछ और लाने के लिए, पर फेक न्यूज आ रहा है और चांसेस आज बहुत ज्यादा है।
हाँ नहीं नहीं, देखिए चांस 95% है। और अगर आज result आ जाती है तो अच्छी बात है, ना तो आज से कल तक यानी कि ये 24 घंटे के भीतर किसी भी समय आपके मोबाइल पे, आपके कंप्यूटर पे आपका result शो कर सकता है, आप कभी भी चेक कर सकते हैं। अब देखिए, अब ये तो आयोग पे डिपेंड करता है कि उनका क्या मसला चल रहा है, काहे कि बीच में result हो, आने में देरी इसलिए हुआ कि हमारे बिहार में बाढ़ों की स्थिति बहुत खराब हो गई थी, तो उस बीच में सारे कर्मचारी उलझ गए, देख रेख में लग गए, तो इसी के कारण result में भी देरी हुआ। लेकिन आज तो भाई 90% चांस है कि आज result आपका घोषित कर दिया जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद सर कि आप लोगों ने मेरा कीमती समय अपना 10 मिनट निकाले। धन्यवाद।